Herd immunity, क्या corona के खिलाफ जंग में ये कारगर साबित हो सकती है? जानते हैं क्या है ये Herd immunity. ये एक ऐसी इम्यूनिटी है जहाँ पे हम हमारी population के बहुत बड़े हिस्से को इम्यूनाइज करेंगे। आइदर उन्हें vaccine दे के इम्यूनाइज किया जा सकता है या फिर पीपल एक्चुअल में बीमार पड़ेंगे और रिकवर होंगे और डिजीज़ के अगेंस्ट इम्यूनाइज्ड हो जाएंगे। So what is the problem with herd immunity? सबसे बड़ी चुनौती ये होगी कि हम population के बहुत बड़े हिस्से को virus से संक्रमित कराएंगे। क्या herd immunity सही ऑप्शन होगा? लॉकडाउन के चलते अगर सरकार कुछ औद्योगिक क्षेत्रों को अनुमति देती है तो November तक परसेंट लोग इम्यूनाइज्ड हो सकते हैं। अब जानते हैं इसमें Risk क्या है। यूएस के लॉस एल्मस नेशनल लेबोरेटरी के रिसर्च के मुताबिक अगर india में Herd immunity लागू करनी है तो भारत के बयासी प्रतिशत लोग पहले से इम्यूनाइज्ड होने चाहिए। और सबसे ज़्यादा Risk हमारे बुज़ुर्ग लोगों के लिए है जो पैंसठ साल की उम्र से ऊपर है। क्या Herd immunity india के लिए कारगर साबित होगा? सैद्धांतिक रूप से हाँ। मीजल्स, खसरा जो रोग है, एक आदमी से 18 आदमी में फैलता है, फिर भी इम्यूनिटी के माध्यम से साल 2000 तक वो ह्यूमन population में से एलिमिनेट हो गया था। india के लिए बस एक ही चुनौती है, क्योंकि यहाँ पे डायबिटीज़, हृदय रोग और फेफड़े से जुड़ी बीमारियों से पीड़ित लोगों की संख्या है। पर फिर भी Herd immunity हमारे लिए एक प्रॉमिसिंग एस्पेक्ट ज़रूर होगा।